गाइस तो ये वाली वीडियो फ्रैंकलेन के ट्विन ब्रदर ड्रैंकलेन वाली सीरिस की थर्ड वीडियो है और गाइस इस वाली वीडियो से पहले इसी सीरिस का पार्ट टू आया था तो गाइस अगर आपने ये वाली वीडियो नहीं देखी है तो इस वाली वीडियो को दे देखा है तो इस वाली वीडियो को देखने के बाद में आप लोग second part को भी जरूर देख लेना तो guys चलो अभी वीडियो को शुरू करते हैं तो मेरी पूरी बेजती हो जायेगी अरे यह क्या फ्रैंकली गारी तो यहीं पे है मतलब कि restless農 भी यहिंपे होगा अरे फ्रैंकली तुम्हारा भाय डाया है कहां पे हो तुम मैं कहां पे आ गया अरे कौन है अरे यार मैं हूँ फ्रेंक्लिन ट्रावर अरे ट्रावर तुम आगे मेरे यार अरे यार हाँ फ्रेंक्लिन अरे यार यार ये साइकल तो यहाँ पर फस गई अरे फ्रेंक्लिन आगे है तुमारा भाई ट्रावर बताओ क्या काम है अरे ट्रावर अरे फ्रेंकलिन ये क्या हूलिया बना रखा है अपना अरे ट्रावर मत पूछो यहाँ पर मिलिटरी मेरे पिछ लगी हुई है उनी से बचने के लिए ये हूलिया बनाया है मैंने अरे रेक मिलिटर को तुम फ्रेंकलिन हो या फिर तुम फ्रेंकलिन हो अरे अरे वो मैं फ्रेंक्लिन हूँ अरे ये क्या तुमारी आवास को क्या हो गया अरे अरे ट्रेवर ये फ्रेंक्लिन नहीं है बलकि वो लाल वाला फ्रेंक्लिन है अरे येर हमको नहीं पता कौन फ्रेंक्लिन है अरे तुम अपने फ्रेंकलिन भीया को नहीं पैचान रहे है सिंचेन अबे याल दिखने से तो ये कलुआ लग रहा है पर आवाज से ये वाला कलुआ लग रहा है अरे अरे जरा अपनी आवाज बतलनी पड़ेगी अरे मैं हूँ फ्रेंकलिन अरे चौप तुम कैसी बाते कर रहे हो मैं फ्रेंकलिन की तरह दिखता भी हूँ और मेरी अवाज भी फ्रेंकलिन की तरह ही है दोस्तो आप बताओ मैं हूना असली फ्रेंकलिन अबे ओय ड्रेंकलिन के बच्चे तुम मेरे घर को ही कबजाना चाता है अरे यार तुम हो ड्रेंक्लिन और तुम मेरे घर को कब जाना चाते हो अरे माइकल समझाओ इन लोगों को कि मैं ही असली फ्रेंक्लिन हूँ अरे यार फ्रेंक्लिन अब तो मैं भी करन्फ्यूस हो रहा हूँ कि कौन असली Franklin है तुम सच मैं Franklin नहीं हो न अरे माइकल कैसी बात ही कर रहे हूं मैं तुम्हारे घर आया तो था और तुम्हारे आगे ही मैंने अपने भीज बदला है और ये दाड़ी वाड़ी बढ़वाई है अरे यार हाँ हाँ इस वाड़ी वाली को यही है नगली Franklin अरे यार अगर माइकल बोल रहा है तुम माइकल बिल्कुल सही होगा तुम ही हो नगली Franklin अबे पर ये भी तो नगली Franklin हो सकता है अरे चौप तुम अपने Franklin भी या कोई नहीं पैचान पा रहे हो अरे ट्रावल तुम पहले सही बंदे को मार रहे थे यही है नगली Franklin अरे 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 गूली माचला ना मैं ही असली Franklin हूँ अरे तेरी आवाज को क्या हुआ हाहाहाहा संकी हूँ मैं संकी कल देता हूँ मन की मुझे पता चल गया तुही नगली Franklin है अरे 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 ने ने मेरी अरे अवाज बदलनी पड़ेगी अरे अरे यार मैं ही असली Franklin हूँ तुमको को कोई गलत साइम ही हो रही है अरे तुकब कब आने कैसे लग गया अरे यार पता नहीं मिलिटरी कब आएगी काफी दिर का उनको फोन तो कर दिया है थैंक यू पलीस आफिसर्स हमारे साथ में कॉपरेट करने के लिए हमारी खबर पकी है जो मुझरिम आर्मी के ग्रफ से भागा है वो इस घर में है जिसका नाम है ड्रैंकलेन उसी ने हमारे मिलिटरी की हाइट टेक बैक चुराए थी अरे आप भी कैसी बाते कर रहे हैं पलीस का तो फर्स है आर्मी के साथ में मिलके क्रेमिनल्स को पकड़ना और यार तुमने बिलकुल ठीक बोला ओफिसर् यहाँ पे जो क्रेमिनल्स घर के अंदर है वो कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है इसलिए मैंने यहाँ पे अपने इतने सारे आफिसर्स को बलाया है तुम लोग यहाँ पे अपनी पोजिशन्स को लेके रखना क्या मतलब सर हम लोग अंदर नहीं जा रहे क्या और यहाँ नहीं मैं अंदर एक स्पेशल टास्क फोर्स के साथ में जाऊंगा अरे क्या सर औरे तुमने बिलकुल ठीक सुना उस क्रेमिनल्स के लिए खास तोर पे आर्मी ने एक टास्क फोर्स बनाई है जिसमें आर्मी के सबसे अदा खतरनाक सोलियर है और वो टास्क फोर्स इस काड़ी के अंदर है तो भारा आजा सोलियर्स हमें उस क्रेमिनल्स को किसी भी हाल में पकड़ना है और याल सर हम एक्शन के लिए तैयार है पताईए कहां पे जाना है और याल यही घर है और हमें बैक अप देंगे यह पुलीस के जवान मालो की अगर वो लोग हम पे भारी पड़े और उन्होंने भागने की कोशिश की तो पुलीस के यह जवान उनको भागने नहीं देंगे और यह है आर्मी का मेजर तो मेजर धान रखना यहां पे कोई भी बचने ना पाए आप मुझे पर सारे दुमेदारे सौप सकते हैं सर यहां की आप चंता मत करिये आप लोग अंदर जाएए और ठीक है तो आओ सोल्जर्स आज हम भी तो देखे कि वो क्रिमिनल कैसे भागता है पुलीस की गरफ से और यह क्या यहां पे यह रहा वो क्रिमिनल और यह साइद उसके साती है आओ धीरे धीरे अंदर आओ अरे सर ठीक है ठीक है और हम आर हम से अंदर आना यहां पे यह लोग कुछ भी कर सकते है अरे यह क्या यह तो गोली चलाने वाला है अरे मिलिटरी कहां से आ गई अरे अपने हाथ तुपर करो और सरेंडर कल दो यहाँ पे यह बंदुग चलाने के कोशिश मत करना अरे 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 नहीं नहीं मै ट्रावाल संगी हूँ पेचाना नहीं किया मुझे अरे तुम जो भी हो यहाँ पर military ने अब तो मैं घेल लिया है यहाँ पर कोई भी भागने कोशिश नहीं करेगा सब लोग अपने घुटनों पर बैठो बैठो अभी अरे हाँ बैठते हैं बैठते हैं अरे military यहाँ पर कैसे आ गई अरे मैंने ही आपको phone किया था यह लोग मेरे घर में आके बैठ गए हैं और याल तम तोसी की तरह दिखते हो जो हमारी गाड़ी यहाँ पर चुरा के ले गया था military वाली अरे हाँ दोस्तो अब आएगा ना मज़ा जब guys मैं military के पास से भागा था तम मैं guys एकदम अपने original base में था और guys ड्रैंकली ने मेरा base copy कर रहा है इसलिए military को लग रहा है ड्रैंकली नी वो है जिसको वो लोग ढूंड रहे है अरे मैंने तो आपको यहाँ पर पलाया है आप मुझे ही क्यों ग्रफतार कर रहे हो और तो मैं ही नहीं इन सब लोगों को ग्रफतार कर रहा हूं ये लोग भी तुमारे ही गैंग के हिसे लगते हैं अरे यार नहीं नहीं आप गलत समज रहे है हम इनकी गैंग के हिसे नहीं है अरे तू कोन है बे और यार तुम तो इनकी leader लगते हो एकदम suit wood पेहन के अरे यार नहीं मैं नवाब हुना इसी लिए ऐसे सूट पहनता हूँ अरे तो सोल्जर्स इन सब को पकड़ो और ले चलो मेरे साथ में अरे ठीक ठीक है सर इन सब को अभी पकड़ते हैं अरे यार ट्रावल संगी आज तक पुलिस के ग्रफ्त में नहीं आया आज क्या आएगा आज किसी को नहीं छोड़ेगा ट्रावल संगी अरे यार मैं तो यहां पर चुप गया हूँ अरे यार तुमने ये लड़ाई की शुरू कर दी, यहाँ पे अभी हम ऐसे कोई भी नहीं बचेगा अरे यार, अरे यार मायकल, तुम मेरा किदर डर बोखो, यहाँ पे हम लोग इन सब को पेल दिंगे अरे यार, फ्रेंकलिन मारो उनको, अरे यहाँ मार रहा हूँ अरे मेरा मतलब फ्रेंकलिन से है, ड्रेंकलिन तुम से रही, अरे यहाँ पे अभी भी खुलने चल रही है अरे तुम लोगों को छोड़ूँगा रही मैं, मैं हुट्रा वार संगी अरे मायकल वहाँ पे चपके का कर रहे हो, यहाँ पे आउना अरे यार मैं वहीं पे ठीक हूँ, अरे यार लगता है, भार पूरी मिलिटरी आ गई है हमें यहीं से निकलना होगा, पहार कूद के, अरे फ्रेंकलिन, हमें पहार कूद के ही निकलना पड़ेगा आरे यार ये क्या, ऊपर भी इत्ते सारे बंदें खड़े हैं, आरे यार च्या करें अब, अरे तुमने यहाँ पर लडाई की शुरू की, हम तो सुरेंडर करने ही वाले थे अरे यार तुम पागल हो गए हो क्या ट्रावर संगी ने आज तक सरेंडर नहीं किया फिर अब कैसे सरेंडर कलता अरे यार तुम भी ना ट्रावर गाइस यहां पर ट्रावर ने यह क्या किया अरे यार मुझे पता था अब तुम लोग नहीं बचने वाले अरे यार पहले स्कमांडर कोई मालता हूँ कमांडर के बच्चे ये क्या इसको कोई इसर क्यों नहीं हो रहा है अरे यार मैने अल्ट्रा प्रो मैक्स बुलेट प्रूफ सूट पहना है अरे यार अच्छा तेरे बुलेट प्रूफ सूट की तो अभी खड़ी करता हूँ मैं अरे ये क्या यहाँ पे इसको किसने मारा अरे मैंने मारा है अरे तो फिर इनको मैं मारूँगा तम लोगों को क्या लगा ट्रावर संगी से बचना इतना आसान है तम लोग यहाँ से भाग जाओ वरना तुम सबकी छुट्टी कर देगा ये ट्रावर लगता है भार और भी बंदे हैं अरे हमें क्या करना चाहिए अरे ट्रावर अभी करना क्या है यहाँ पे इन सबको फीटो अरे यार ठीक है अरे ये क्या हो रहा है अरे तुम लगों को छोड़ूँगा नहीं मैं अरे यार अरे यार अभी यहाँ से निकलना है अरे यार अभी यहाँ से निकलने में हमारी बलाई है अरे यार पहले इनको खतम तो कर दे अरे हाँ पहले इनको खतम तो कर दे अरे यार तुम लोग क्या कर रहे हो अरे चौप कहां पे गया अरे लगता है चौप यहां पे भाग गया अरे यार क्या अरे हाँ अरे यार तुम लोग मेरे पीछे पीछे आओ यहां पे हमारे पीछे पुलिस लग गई है अरे यार ट्रवर आ रहे हैं आ रहे हैं अरे हाँ जल्दी जल्दी आओ वर्णा अरे वर्णा क्या आ रहे हैं अरे यार ट्रवर उस गेट पे तो बहुत सारे प्लीस वाले हैं हम वहां से निकलेंगे तो बच नहीं पाएंगे अरे यार तभी तो बोल रहा हूँ यहां से आ ज अरे हां मैं ही हूँ ड्रैंकलीन त intent फ्रैंकलिन पर मैं तुम्हारा भाई हूं नमा ना प्लीज मुझे आर्मी से पचा अरे कोई अंदस्ण करो ड्रैयार मैंने लेस्टर को पून कल दिया है लेस्टर बस आता ही होगा अशाए यार हाँ, पर वो लोग यहाँ पर कभी भी आ सकते हैं, इसलिए हमें यहाँ पर एक जगा पर रुखना नहीं चाहिए, भागती रहना चाहिए, अरे ठीक है, अरे ठीक है, अरे एक काम करूँ, यहीं पर छुप जाते हैं हम थोड़ी दियर तक, तब तक लेस्टर नहीं आता ह होगा, अरे यार तुम ठीक बोल रहे हो, अरे एक मिनिटर को, यह तो लगता है लेस्टर का फून है, अरे हेलो लेस्टर कहां पर हो, अबे यार मैं तो फ्रेंक्लिन की गली पर खड़ा हूँ, अरे क्या फ्रेंक्लिन की गली पर हूँ, अरे ठीक ठीक है आ रहे हम लोग, अ अरे हाँ हम लोग भी आ रहे हैं, अरे ये ड्रैंगिल्लिण के बच्चे सबसे पहले आता है, फ्लैंगिल्लिण कहाँ प गया, अरे हां मैं भी आ रहा हूँ अरे ठीक है ठीक है अरे लेश्टर मेरे यार हम आ रहे हैं बढ़ समलकी उस तरफ पुलीस है अब यार मैं तो समलक है यह हूँ बढ़ तुम लोग चल्दी बैठो वरना पुलीस आ जाएगी अरे ठीक है अभी बैठती है गाड तुमारा भाई चलाएगा तुम लोग चल्दी से बैठो अरे ठीक है नवाब अभी बैठता है एक काम करता हूँ मैं बंदुक चलाऊंगा आर नवाब अब किसी को नहीं छोड़ेगा अरे रुको मैं भी बैठता हूँ अभी अरे यार है और मैं भी बैठता हूँ अरे यार गाइस तो अफसीन कुछ ऐसा है कि फ्रेंकलिन और चॉप हमें यहाँ पे दूसरी गाड़ी में फॉल्लो करने वाले हैं क्योंकि इस वाली गाड़ी में इतनी जगा नहीं है अरे यार हाँ फ्रेंकलिन और चॉप तुम चंता मत करना तुमारी पीछे से सुरक्षा मैं करूंगा अरे हाँ हाँ ठीक है माइकल वैसे हमें डरनी कोई बात नहीं है अरे यार हाँ अभी चुप के से चलो इससे पहले कि पुलीस की चान बीन हमारे घर पे खतम हो जाए और वो लोग हमारे पास में आ जाए अरे ठीक है ठीक है अरे यार तो फिर चलें क्या फ्रेंकलिन अरे हाँ हाँ चलो अरे वेस लेश्टर हमको जाना कहां पे है आरे यार तो मुझे भी नहीं बता, तुम लोगों ने बोला था मेरे लिए यहाँ पर गाड़ी ले आओ, और मैं लेकर आ गया, और मेरे घर पर जाने की तो सोचना भी मत, वैसा ही पुलिस ने मेरे 36 का अंगड़ चल रहा है, अरे यार चाह बात कर रहे हूँ, फिर हम लोग क का बच्चा कहां पर गया, अरे यार ट्रेंगलिन गाड़ी में बैठा है, अरे किसकी गाड़ी में, अरे मेरी गाड़ी में, अरे तुमने इसको बठाया क्यूं, इसको तो हमें मिलिटरी के पास में छोड़के आना था, अरे यार नहीं नहीं फ्रेंगलिन, मैं तुमारे भ मेरे गाउं पे ही चलते हैं अरे मेरे गाउं का रास्ता यहां से जा रहा है अरे हाँ हाँ वो तो मुझे पता है कि तुम्हारा गाउं का हाँ पे है अरे यहां से सौट कट ले लूँगा मैं अरे यह क्या यह हेलिकॉप्टर कहां से आ गया अरे क्या है हेलिकॉप्टर आ गया अरे यहां फ्रेंक्लिन यहां पे हेलिकॉप्टर आ गया लगता है पुलीस को हमारी लोकेशन को बारे में पता चल गया अरे यार फ्रेंक्लिन तुम कहां पे हो अरे मेरी गाड़ी यहां पे पार्ट पे निटेट पा रही है अरे या कोई बात नहीं हम लोग रोट से ही आ रहे हैं आरे माइकल फ्रेंक्लिन को भी कवल दो फ्रेंक्लिन के पास मैं और कोई बंदे भी नहीं है फ्रेंक्लिन ने लोगों से लड़ना बंद कर ön यहाँ पर गाडी में बैठो और आओ अरे ठीक है ठीक है तुम चिंता मत करो मैं यहाँ पे गाड़ी में बैठके आ रहा हूँ अरे अरहाँ हम लोग दूसरे रास्ते से आएंगे आजाओ अरे पुलीस वालो हट जाओ साइड में अरे रहाओ आओ अरे ठीक है तीक है आ रहाँ मैं अरे यहां चल दियाओ, दोस्तों यहां पे हमारे पीछे पुलिस लग गई है, हमें दूसरे रास्ते चे आना पड़ेगा, अरे यह क्या, अरे माइकल छोड़ना मत किसी को, अरे यहां नवाप पूरी प्रोटेक्शन दे रहा है इन लोगों को, आओ आओ फ्रेंक्लिन मेरे प अरे यहां नहीं नहीं, फ्रेंक्लिन को हम ऐसे हकीला नहीं छोड़ सकते, क्योंकि यह प्लिस वाले काफी दा खतर नाक हैं, अरे यह क्या, यह तो यहां पे भी आ गए, अरे यहां पर नवाप के होते हुए, तम चंदा मत करना, अरे यहां पे इनों रास्ता ब्लॉक कर यहां से मुझे एक रास्ता पता है, जहां से हम लोग मेरे गाउं जल्दी पहुंचेंगे, अरे यार बर ट्रावर, हम लोग तुमारे गाउं में भी पहुंचके करेंगे ही क्या, यह लोग हमारा पीछे वहां पे भी करेंगे, अरे यार पर मेरे गाउं में, मेरी गैंग हम समारी मदद करेगी इन लोगों से अपना पीजा चुडाने में अर्यार सचमें अर्यार हाँ वैसा यह फ्रेंक लिन पर रहा है पर प्लीस वाले आ तुमने क्या-क्या इनके साथ मैं कहाँ पर हो कर रहे हूँ बहुत बएऄ ऐसे ही करते रहू फ्रैंकलेन आता ही होगा मैं क्या बोलता हूँ हम लोगों को यहां से निकलना में चाहिए भाब अपने अपने claro यहां पर यहां ये लोग ठीक बूल रहे हैं, हमको यहां से चलना चाहिए, आरे आओ बैठो जल्दी, आरे हाँ हाँ बैठ रहे हैं, यहां जल्दी बैठो, इन लोगों का सामना बाद में करना, अरे यार तो दोस्तो हम लोग यहां पर पुलिस को चक मत देके बसते बचाते यहां तक आ गए हैं और अब ही हमारे पीछे पुलिस नहीं है और मुझे यहां पर फ्रेंक्लिन का फूर आया था फ्रेंक्लिन बोल रहा है कि सारी पुलिस उसके पीछे लग गई है वो पुलिस का ध्यान बढ़का के मेरे घर पे ही आ जाएगा अरे यार फ्रेंक्लिन को मदद तो नहीं चाहिए अरे यार नहीं नहीं फ्रेंक्लिन बोल रहा था कि वो अकले ही सारे पुलिस वालों को देख लेगा अरे यार अच्छा ऐसी बात है क्या अरे यार हाँ अरे यार फ्रैंक्लिन मेरा भाई कतना अच्छा है मुझे बचाने के लिए यहां पर पुलिस वालों से बिढ़ रहा है अरे ड्रैंकलिन के बच्चे तुम तो चुपी हो जाओ ये सब मुसिबत हमारे उपर तुमारी वजासे ही आई है अरे यार ट्रेवर भीया आपने भी तो पलीस वालों के उपर अंदाधुन फाइरिंग कर दी थी क्या जुरुत थी आपको फाइरिंग करने की अरे यार ट्रेवर संगी का आज तक रेकॉर्ड है आज तक उसको पलीस नहीं पकड़ पाई तो आज क्या पकड़ती वो भी फ्रेंगलिन के मैटर में अरे यार हा नवाब को भी 12 मुलकों की पलीस आज तक ढू़ नहीं पाई अरे यार सच में मझे तो पुलिस ने कई बार पकड़ लिया था एक बार तो मिलिटरी ने ही पकड़ लिया था अरे यार तो फिर आप वहाँ से भाग के कैसे आए अरे यार उसी बाइक से जो कि मैं फ्रैंकलिन के लिए गिफ्ट लेकि आया था अरे यार वो वाली बाइक अरे यार कहां पे है वो वाली बाइक जिसकी वज़ाए से ये सब कुछ हो रहा है अरे यार वो तो अब मिलिटरी के कंट्रोल में है वो पूरे 400 करोड की बाइक है अरे यार क्या बोले तुमने 400 करोड की बाइक अवे यार 400 करोड की बाइक अरे हाँ इसलिए तुम मैंने यहाँ पर आर्मी से पंगा लिया था अरे यार तुम सच बोल रहे हो ना अरे हाँ मैं सच बोल रहा हूँ अरे यार तो दोस्तों यह हम आगे मेरे घर पे और ये क्या ये तो यहाँ पर रॉन खड़ा है अरे रॉन ये देखो मैं अपने साथ में किसको लेके आया हूँ अब अब आई किसको ले आये तुम और लेश्टर भी आया है कि तुम्हारे साथ में अरे हाँ आया है आया है अरे तो आओ तुम सब लोग घर के अंदर आओ यहाँ पे रोन रोन हमारे पीछी यहाँ पर पुलिस लगी है यहाँ पर तुम भारी रहना और देखना कहीं पर पुलिस न आ जाए अवे ऐर ट्रावर यहाँ पर बद्बू कैसी आ रही है अरे यार मैंने इसकी तीन महीने से सफाई नहीं की अरे हाँ लेस्टर तुम कहाँ पर रह गए अरे यार ट्रावर में आ गया अरे यार लेस्टर यहाँ पर तुमने सुना होगा वो बाइक 400 करोड की है क्या हमको इस वाली बैक को चुराना चाहिए अरे उसको चुराने का प्लान हम बाद में बनाएंगे अरे यार हाँ अभी तो हमारे पीछे पुलीस पड़ी है नवाब ने इतनी सारी चूरिया की पर आस तक इतनी पुलीस कभी ने पड़ी नवाब के पीछे अरे यार वो बाइक ज़रूर को ज़्यादा ही स्पेशल होगी तब ही इस ट्रेंकलिन के पीछे इतनी ज़्यादा पुलीस और आर्मी है अरे हाँ वो बाइक सच में बहुत ज़्यादा स्पेशल है अरे यार एक काम करते हैं यहाँ पर फ्रेंकलिन का इंतिजार करते हैं फ्रेंकलिन को आने दो तब आगे की प्लानिंग करेंगे हम अरे यार ठीके ठीके फ्रेंकलिन भी आते होंगे वैसे अरे यार हाँ आचा है कि फ्रेंकलिन पुलीस ते बच जाए अरे यार ये पुलीस मेरा पीछा है नहीं छोड़ रही है अरे चौप मैं क्या करूँ अब यार कलुए मैंने तो पहले ही बोला था कि उन लोगों के साथ में ही चलते हैं वो लोग तो अब तक पहुँच भी गए होंगे अरे हां ट्रावर बता रहा था कि वो पहुचने ही वाले हैं और अब तक तो साथ वो पहुची गए होंगे अब यार कलुए ये कासा कुदा दी तुने गाड़ी अरे यार इनसे बचने के लिए ऐसे ही कुदानी पड़ेगी अरे दोस्तों मेरे तो को समझ में नहीं आ रहा है कि इस पुलीस से मैं पीछा कैसे छड़ाऊं गाइस मैं यहां पे भी जा रहा हूँ ये पुलीस मेरे पीछे ही आती जा रही है अब यार कलुए मरवाएगा क्या गाड़ी को यह समझ चला अरे ठीक है ठीक है चॉप अगर गाइस ये पुलीस की गाड़िया पीछा छोड़ती हैं तो ये हेलिकॉप्टर पीछे आ जाते हैं अब यार हाँ इन हेलिकॉप्टर से कैसे बचा जाए अरे यार इनको मायने के लिए कुछ कर भी तो नहीं सकता हूँ मैं अब यार कल वे एक काम कर अभी तो यहाँ पे बसते बचाते ट्रवर के पास ही पहुंझा अरे यार अगर मैं ट्रवर के पास में गया ना ट्रवर मुझे छोड़ेगा नहीं क्योंकि ट्रवर ने बड़ी मुश्किल से पुलीस को चकमा दिया है और अगर मैं डारेक्ट ट्रवर के घर पे चला गया तो पुलीस वहाँ पे भी चली जाएगी और हम सब के सब पकड़े जाएगी अब यार गलती भी तो ट्रवर की है बिना मतलब मैं पुलीस पर फारिंग कर दी अरे यार हाँ दोस्तो चौप की बात ठीक है काईश ट्रवर क यह कौन सा ठैनल है अरे यार मेरे ख्याल से लिए ही से निकलना होगा यहँ वाला टैनल थोड़ा असा सेफ लग रहा है अढ़र कलो यह क्या कर रहे तू अरे पोली स्पीड में यहाँ से निकलने की कोशिक कर रहा हूं अरे अरे दोस्तो ये क्या अरे यार यहाँ पे गाड़ी चली नहीं पा रही है अगर गाइस यहाँ पे कोई SUV होती न तो गाइस और भी साथ मज़ा आता अब यार कलूए पानी आऊगे पानी में मत ले जाएए अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है अरे यार ये क्या गाड़ी के अरे गाड़ी के पलीस वाले कहीं गाड़ी के टारी पंचर ना कर दें चलो गाड़ी यहाँ पर अभी गाओं की तरफ ही चलते है और बेर कलुए ये क्या सामने से गाड़ी आ रही है अरे गाड़ी को चकमा दे दिया मैंने अरे दोस्तों ये क्या पत्थर में ठुक गए हम लोग अरे उस ड्रेंगलिन के बच्चे को गायस मैं छोड़ूँगा नहीं उसकी वज़य से गायस पूरी लॉस रेंटोस की पुलीस और सायद मिलिटरी भी मेरे पीछे हाथ धोके पड़ गई है अरे हाँ पर पुलीस भी गायस काफी ज़दा खतर नाक है मैं तो कहूंगा गायस मिलिटरी से यादा खतर नाक हिस समय पुलीस हो रही है अरे गायस इनको उड़ाता हुआ जाता हूँ काईस इस गाड़ी में इतनी दम है कि यहाँ पे इन गाड़ीयों को अड़ा सकती है और यार यहाँ पे एक काम करता हूँ पुलीस के पास में भी गाईस ऐसी वी नहीं है और गाईस पुलीस को भी काफी जादा मुश्किल होने वाली है पाहडों की उपर गाड़ी चलाने में इसलिए मैं यहाँ पे पहाड़ों के उपल से होता हुआ ही लेके जाता हूँ ताकि यह लोग मेरा पीछा ना कर पाए और ब्यार हाकल हुए ऐसा ही कर पर कहीं यहाँ पे हमारी गाड़ी डैमेज ना हो जाए अरे आल चौप मुझे भी ऐसा ही लग रहा है कि हमारी गाड़ी डैमेज हो जाएगी अगर हम पाहड पर इसी तरह से चलाते रहे क्योंकि गाड़ी की भी एक लिमिट है अगर गाड़ी उस लिमिट के पार गई तो गाड़ी भी तूट सकती है इसी लिए अभी मैं यहाँ पर रोड़ पर ही चलाने वाला हूँ अभी उड़ाता हूँ तुमारी ये लो मेरा पीछा छोड़ दो मैं ना कुछ किया ही नहीं है फिर भी गाड़ी ये लोग मेरे पीछे आ रहे हैं काय सच में ड्रैइंगिन इस glory को फिर चूड का आना चाईये था वो तो गाड़ी ट्रावर ड्रैइंगिन को अपने साथ में ले-ले आया मेरा बस चलताना तो गाड़ी मैं वहाँ पर ड्रै-कलिन को मिलिटरी कर्नेल की पास महीं छोड़ आता अब यार कलुए सच बोल रहा है का तू अरे यार हाँ अब यार कलुए ट्रावल तो छोड़ने ही वाला था वो तो तूने बोल दिया जैसा भी है मेरा भाई है अरे पर मेरे भाई की वज़े से मुझे इतनी दिक्कते हो रही है हम मैं क्या करूँ अब यार कलुए तू भी न दो दो बाते करता है साफ साफ क्यों नहीं बोलता आरे हाँ हाँ उस समय में कन्फ्यूस हो गया था काईस इस टनल में थोड़ी दिर छपे रहें क्या हम लोग अब यार कलुए यही पर छपे रहते है थोड़ी दिर मुझे नहीं लगता है यहाँ पर पुलिस आप आएगी अरे यार हाँ गाइस यही पर थोड़ी दिर छुपे रहते हैं अरे यहाँ पर गाइस मैप में देखो हेलिकॉप्टर नहीं नहीं हमारे पीछे नहीं आपाया यहां पर guys मुझे लगता है हम लोग एकदम safe हैं अब यार हाखल वे guys मुझे नहीं लगता है यहां पर कोई police की गाड़ी हमें कुछ करने वाली है अब यहां पर अभी हम लोग एकदम safe हैं अब यारे गाड़ी आ रही है police की सामने से map में देख अब यार चॉप यहां पर train आ गई अब यार कल वे एक काम कर ट्रेन पर ही चलते हैं अब यहां दोस्तों मैं यहां पर train पर ही निकल लेता हूँ अब यह चॉप तुम भी आ रहे हो क्या अब यार यह क्या हुआ guys मैं तो यहां पर गया काम से अरे सामने से पुलीस भी आ गई guys हमें इस ट्रेन के पीछे जाना होगा क्योंकि guys यह ट्रेन ही अभी हमें यहां से निकालेगी मुझे नहीं लगता यह पुलीस वाले ट्रेन का पीछा कर पाएंगे अब यार अच्छा कल वे अरे यार हाँ guys यह ट्रेन किसी भी अहलत में निकलनी नहीं चाहिए अरे guys ट्रेन तो आगे जा रही है और यह पुलीस वाले भी पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे है अरे यार दोस्तों क्या करे अब यार कलुए पगल से ले जा पट्री पे चलाना काफी जादे मुश्किल है अरे चॉप तुम बिल्कुल ठीक बोल रहे हो guys यहाँ पे थोड़ा सा आगे ले जाके मैं गाड़ी को रोक दूँगा और guys तभी ट्रेन पे चट जाओंगा अब यार चलती हूँ ट्रेन पे चट जाएगा तु कलुए अरे यार कोशिश करने में क्या ही जाता है अगर हम लोग कोशिश नहीं करेंगे तो यह पुलीस वाले वैसे हमारा काम तमाम कर देंगे अब तेरी भी बाठ ठीक है अरे यार हाँ चॉप एक काम करता हूँ guys थोड़ा सा और आगे रोकूंगा हाँ मेरे ख्याल से यह वाली जगा ठीक है अब यार कलुए रोक ले गाडी को अरे हाँ हाँ रोक ली रोक ली रोक ली रोक ली guys यहाँ पे ट्रेन का अंतजार करते हैं ट्रेन आ गई चॉप तुम भी आजाओ अब यार ठीक है ठीक है कलुए आ रहा हूँ मैं अरे यार अरे चॉप इतनी दिर मैं आओगे तम अब यार तुचल मैं आ रहा हूँ अरे ठीक है ठीक है guys यहाँ पर चॉप आ जाएगा गायस चॉप की ट्रेनिंड बिल्कुल भरोषा नहीं नहीं होती है आई यार ये गायस चॉप का बच्चा भी आब इस ट्रेन पे चड़ की रहूंगा क्योंकि गायस मुझे लगता है अगर हम इस ट्रेन पे चड़ जाएँगे न तो पुलिस को आसानी से चकमा दे देंगे हम लोग अब यार इस गाड़ी से चकमा देंगे अरे यार पुलीस को लगेगा कि हम अभी भी गाड़ी में हैं और हमारी पेट्रोल खतम हो गई है पर हम तो यहाँ पर ट्रेन में बैट के फुर हो जाएंगे अब यार अच्छा अरे यार हाँ चॉप अब यार तु कामी ऐसे कलता है शाबाशी वाले कामी नहीं कलता है तू अरे चॉप यह क्या अब यार गाड़ी चला ले ठीक से अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है अरे यार यार यह पुलीस वाले भी आ गए और गाइस यहां पर मेरी बंदुक में गोलिया भी कम है अब यार कल हो रहा है मेरे साथ में ही और कल्वे यहां से नीचे से ले जा अरे ठीक है काईस ऐसी भी नहीं है न तो काईस काफी जादे दिक्कते हो रही है और तूने तो बड़ी आसानी सोड़ा दियो असको अरे हां हां अरे गाय से ट्रेन निकल जाएगी कि मेरे खाल से अब मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट यहां पर ले जाता हूँ और यह मैं आ गया हाँ हाँ हा ट्रेन के पास में हम लोग बस पहुचने ही वाले है अबे आरे प्रेन दंसो decreasing हैङ जाना है ठुपता है ना गाड़ी पुडी हवा में अड़ से अरे यार यहां पर अब मैं कोई मिश्टेक ने करने वाला यहां पर एकदम यहां पर गाइस है हमारी गाड़ी टैनल में आ गई अब यार कलुए गाड़ी को टैनल से बाढ़ contained जा अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है अरे याँ यार आँ एहाँ ठीक है अभी जाना होगा ताकि आफ मैं ट्रेन पर आ इस वाली टनल में आ गए और मेरे पीछे गाइस अभी तक पुलीस भी नहीं है यहां से हम लोग आराम से निकल सकते हैं एक मीट चौप तो भी उतर जाओ मैं खोडा केला यहांप नहीं चड़ पा रहा हूं तो मैं प्रम के चड़ाओंगा यहां पर कोई जल बाजी नहीं हां मैं चड़ गया अबे कल्वे रुक जा मैं भी आ रहा हूँ गायस तो मैं और चौप यहाँ पे successfully ट्रेंड में आ गए अरे चौप क्या हो गया तो मैं अबे मैं बीच में फ़स गया कल्वे बचा अरे यार चौप रुको रुको अभी बचाता हूँ अरे गायस तो मैंने यहाँ पर चॉप को निकाल लिया है अरे चॉप तो मैं कोई ज़्यादा दल तो नहीं हुआ ना अब कलुए मरवाई दिया था तो न मुझे तो बाल बल बचाओं मैं अरे हाँ हाँ चॉप ठीक है अरे गायस अब तो हमारे पीछ़ए पुलीस भी नहीं है अभी हम लोग यहाँ पर गायस ट्रेन से उतर सकते हैं क्योंकि गायस पुलीस अभी तक उस टैनल में हमारी गाड़ी कोई देख रही होगी अब यहाँ कल हुए तो बिल्कुल ठीक बोल रहा है अभी गायस यहाँ पर कोई अच्छी सी जगा आने दो फिर गायस हम लोग ट्रेन से उतर जाएंगे और यहाँ पर कोई गाड़ी लेके डारेक्ट जाएंगे ट्रावर के घर पे गायस यहाँ पर मेरे ख्याल से खीदी चल रही है अरे गाइस चौप के बीना शौक बदलते ही रहते हैं वैसे गाइस पुलीस ने हमारा पीछा तो छोड़ दिया है पर हमें अभी भी खुशी नहीं मनानी चाहिए क्योंकि गाइस अभी भी हम most wanted criminals में से एक हैं क्योंकि गाइस यहाँ पर military और पुलीस हमारे पीछे हाथ धोके पड़ी है और गाइस पुलीस और military से एक साथ में नेपटना काफी ज़ादा मुश्किल है इसलिए अभी भी हमें काफी ज़ादा साफधान रहना पड़ेगा छुप छुप के रहना पड़ेगा मैं तो गाइस दुबारा से अपना भेज बदलने वाला हूँ क्योंकि गाइस मैं नहीं चाहता मुझे दुबारा से military पकड़के ले जाए अरे तो चॉप मैं आ रहा हूँ अब यार आजा आजा अरे यार चॉप यहाँ पर हाईवे तो चल रहा है तो हमें यहीं पॉतल जाना चाहिए अब यार मैं गिर गया अरे दोस्तो चॉप गिर गया अरे चॉप गिर गया कि तुम अब यार यार कि तो यह दिखाई नी दे रहा है लग गई मेरे अरे तो फिर इतना उच्छल क्यों रह थे अब यार आ औरे ठीक है ठीक है कोई बात नहीं अभी मैं यहां पर गाडी को लिए गाड़ी से लेकर आता-मारहरो को फोलिकरा बेसा भी रहा हूं बोगत आता हो last ईसकी ही गाड़ी लेता हूँ चलो इतर गाड़ी से अपनी गाड़ी के पास में भी जाना है तो इसकी ही माने का प्लान है मेरे को अरे नय नी चॉब तुम चंता मत करो यहां पर मैं बढ़े ही स्पीड में तुम पहुचा दूंगा ट्रावर के घर पे अब यार हाँ ठीक है पर safely पहुचा देगा ना अरे हाँ Вот day पहुचा दूंगा अरे यार चॉब तुम डर ते बहुत जादा हू तुम्हें पता नहीं क्यों डल लगता है अब यार मुझे तुस से डर नहीं लगता तिरी ड्राइविंग से डल लगता है अरे यार मिनी ड्राइविंग इतनी अच्छी तो है अब यार थोड़ा स्लो चला ले स्लो अरे नहीं नहीं हमें काफी जादे जल्दी पहुंचना है ट्रावर के घर पे इसलिए स्लो चलाने का तो सवाली पैदा नहीं होता अब यार तु मरवा की मानेगा अरे यार यह देखो यहां पर बूस्ट भी लगा दिया मैंने अब यार यह क्या कर रहा है तू इतनी जादा स अरे यार तुम चिंता मत करो अभी काइस मैं आराम आराम से लेकर जाने वाला हूं इतनी स्पीड पर चलाने वाला हूं मैं गाड़ी को अरे यार यह दुबारा से ठुक गई अब है कलुए माना कल तेरी ड्राविंग बहुत है खराब है अरे हाँ हाँ चॉप ठीक है ठीक ह तो गाइस चलो मैं आपको ट्रावर के घर पे पहुंचने के बाद ही मिलता हूं गाइस तो काफी ज़्यादा शॉटकट्स माइने के बाद मैं हम लोग बस यहां पर ट्रावर के घर पे पहुंची गए अब यहार काफी दूनों बाद आ रहा हूं मैं ट्रावर के घर पे अ रहा है अरे एक मिनिट रुकू यह तो काइस रोन है अरे रोन कैसे हूँ आ तो एकदम अच्छा हो और पल तुम ट्रावर के घर की फैंस की तोड़ रहा हो अरे नहीं नहीं वह मैं जान बूचके नहीं कर रहा था अरे यार तो ट्रावर और बागी सब कहां पे हैं और यार प पॉर्डर लगता है पुलिस से कई पुलिस मुझे ना पकड़ ले अरे तो दोस्तों मैं यहां पर आ गया अरे यार कौन है अरे मुझे नहीं पैचाना मैं particulier नवाब ने पैचा लिया फ्रेंक्लिन आव आओ अरे यार तुम सब यहां पर हो यह ड्रेंकलिन कहां पे है अरे जूआ लीए तुमारे भाइंग्लिन मेरे गैराज में बात्रूम करने जया है. अरे क्या गैराज में कॉन बात्रूम करता है? मैं तु महीं पे कर रहा हूँ. क्यो आरे ट्रावल तुम तो अरखी आदमी हो. ठीक है मैं उसको लेके आता हूँ. काईस कहीं वो ड्रैंक्लिन का बच्चा भागी न जाए अब कलुए यहां इतनी बास कैसे आ रही है अरे चौप तुम अब आए हो अंदर अब यार और क्या अरे तुम बीना कितनी देर लगाते हो खेल छोड़ो मैं यहां पे काईस पहले ड्रैंक्लिन को लेके आता हूँ अरे यार फ्रैंक्लिन जल्दी आना हमें यहां पे को जरूरी बात करनी है अरे बात पर किसलिए बात करनी है तुमें अरे यार वो हम लोग मिलिटरी की बैक चुराने वाले है हाई टेक वाली अरे क्या अरे यार अरे हां हां हम प्लानिंग कर रहे हैं अरे उसी बाइक की वज़ा से तो हम लोग यहां पर पुलीस से छपे छपे फिर रहे हैं और तुमको वही बाली बाइक चुरानी है अरे यार नवाब को वह वाली बाइक चुरानी है क्योंकि वह वाली बाइक पुले 400 करोड की है अरे यार 400 करोड वैसे गाइस यह लोग ठीक बोल रहे हैं अगर पुलीस अल्रेडी हमारे पीछे लगी हुई है तो वह वाली बैक चुराने में कोई बुरा ही नहीं है अरे यार हां अगर हम इस बैक को नहीं चुराए ना तब भी पुलिस हमारे पीछे लगाए अच्छा करोड के हसाब से हम लोगों को 100 करोड रुपे मिलेंगे और भाई कौन से बैक चुराने की बात हो रही है अरे इसको नहीं बताऊंगा मैं यह बेवडा कहीं का कुछ करेगा तो है नहीं और गाइस अगर इसको पता चलाना तब गाइस यह भी हमारी चूरी में शामिल हो जा अरे याज चंदी चौर फ्रेंकलें इतने चोटी चोटी चौर यहां करने लग गाई हो अब तुम अरे हाँ कुछ जैसा ही समझ लो अरे अरे वहाँ पर मत जाओ वहाँ पर तुमारा भाई थोड़ा हलका हो रहा है अरे हाँ हाँ मुझे बता है उसी को लेने जा रहा हूं म आरे यहाँ यहां पर भागया नहीं है अदे सब्सक्राइबmost अइरे मेरे इस फ्रैंकलें को सुला देता हूं मैं यहिले अरे यार ये क्या होगे अब मुझे अब भी फ्रेंक्लिन के कपड़े बदलता हूँ मैं और इसके नकली पाल और इसके नकली ताड़ी को भी निकाल देता हूँ और अपने उपर लगा लेता हूँ फिर मैं बन जाओंगा फ्रेंक्लिन और ये बन जाए का ड्रेंक्लिन अब आएगा मजा मैंने यहाँ पर फ्रेंक्लिन के और अपने कपड़े चेंज कर लिये हैं और तो और ये नकली बाल और ये नकली दाड़ी भी अपने लगा ली है अभी चलता हूँ अपनी दोस्तों के पास में ये बताने के लिए कि असली फ्रेंक्लिन मैं हूँ पर असली फ्रेंक्लिन तो कोई और ही है अरे अच्छा अरे हां हां अब कलुए आ गया तू ड्रेंक्लिन कहां पर है अरे हां हां ड्रेंक्लिन कहां पर है अरे वो ड्रेंक्लिन तो वहां पर गिरा हुआ पड़ा है अरे क्या बुल रहे हो तुम अरे यार आपकी अवास को दुबरा क्या हो गया अरे कुछ ने कुछ न मैं तो बद्वू के मारे मर जाओंगा और तुम लग जाओ मैं लग रहा हूं निघी ठीक चलो चलो अब यहार कल वे चल चल अरे हां अरे यार रोन के बच्चे हमने तुमने ड्रेंक्लिन पर नजर रखने के लिए बुला था क्या हो गया ड्रेंक्लिन को अरे क्या ड्रेंक्लिन को क्या होगा ड्रेंक्लिन को तो टाम लग रहा है ना पौटी करने में अरे पागल कहीं के, ड्रैंकलिन को कोई मार के चला गया, आरे यार वहां तो सरफ तुमें गाय थे, अरे यार फ्रैंकलिन तुमने ड्रैंकलिन को माल दिया, अरे ने नी मैंने नी मारा है, ये ड्रैंकलिन यहाँ पे खुदी पड़ा हुआ है, अरे यार ये जिन्दा तो है न अब यार मैं तो चला तुम्हें मैं से पर चला है जोड़ूंगे नहीं प्लीस भी आ गए है किसी को नहीं को चला मैं तो चला मैं ही वसी ट्रैंक्प्राइंक्लिन और Franklin की हालत मैंने की है अभी तो उसको बेऊश किया है पर तुम लोग नहीं माने तो उसको माल भी डालूँगा मैं हाँ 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 चला Franklin यहाँ पे भाग के हाँ अरे यह क्या यहाँ पे यह लोग भी कितने ज़्यादा बेवकूफ है यह लग मुझे कभी नहीं पकड़ पाएंगे अच्छा हुआ मैं इनके साथ में आ गया वहना पुलीस से मैं कभी भी नहीं भाग पाता पर अभी मैं भाग जाऊंगा अरे हटो पुलीस वालों अरे यह क्या पुलीस दुबारा से मेरे पीछे लग गई है अरे यार वचादे दूर नहीं कया होगा अरे यार कौन मेरे साथ में आता है अभी यार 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 पर सबको मार डाला उसने अरे यार सबको खाल कर दिया आरे मैं आ रहा हूं तुमारा साथ में चौड़ांगा ने उसको कहां पर बाग गया वो अरे यार यहीं कहीं होगा जाएगा कहां पर हमसे बचके अरे यार कहां पर गया था अरे यार लगता है वो यहां से राइट गया था अरे यार तो राइट ले लो अरे यार यह क्या मैंने तो यहां पर कुदा दिया तो दोश्तो आपने देखा कि यहां पर ड्रैंगलीन जोकी मेरा भाई है उसने कैसे मुझे पीड़ डाला और यहां पे मेरे दोस्तो को भी खायल करके भाग गया अब guys देखना ये है क्या हम लोग ड्रैंग्लिन को पकड़ पाएंगे या फिर guys यहाँ पे हम लोग military और police से अपना पीज़ा चुड़ा पाएंगे और guys क्या हम लोग high tech bag को भी चुड़ा पाएंगे तो guys यह आपको पता चलेगा next वाली वीडियो में तो guys next वाली वीडियो देखने जरूर आना तब तक के लिए guys बाबाए